Double letters words. Hello guys and dear student, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि वर्ड मीनिंग मतलब स्पेलिंग में जो लेटर्स डबल आते हैं वो कब आते हैं और क्यों आते हैं। तो चलिए आज यही टॉपिक हम समझते हैं कि स्पेलिंग में Double Letters क्यों आते हैं और कब आते हैं। तो चलिए समझते हैं। जब स्पेलिंग का हिंदी उच्चारण करते समय हिंदी उच्चारण में सिर्फ दो अक्षर आएँ और लास्ट वाले अक्षर पर बड़ी ई का साउंड हो तो लास्ट में आए बड़ी ई के साउंड से बाई आता है। मतलब किसी स्पेलिंग का हम हिंदी उच्चारण कर रहे हैं और हिंदी उच्चारण में सिर्फ दो अक्षर आ रहे हैं और दो अक्षर में जो लास्ट वाला अक्षर है उस पर बड़ी ई का साउंड आ रहा है। अगर लास्ट वाले अक्षर पर बड़ी ई का साउंड आता है तो लास्ट में आए बड़ी ई के साउंड पर बड़ी ई के साउंड से बाई आता है। जो लास्ट में किसी भी स्पेलिंग में बड़ी का साउंड आता है उससे हमेशा बाई आता है। और किसी वर्ड के हिंदी उच्चारण में सिर्फ दो अक्षर आएँ और लास्ट वाले अक्षर पर बड़ी ई का साउंड आए तो लास्ट में आए बड़ी ई के साउंड से बाई आता है और बाई से पहले जो लेटर आता है वो डबल हो जाता है। मतलब किसी वर्ड में हिंदी उच्चारण करते समय दो अक्षर आ रहे हैं और लास्ट वाले अक्षर पर बड़ी ई के साउंड से बाई आता है और बाई से पहले जो लेटर आता है वो डबल आता है। जैसे hubby, fuggy, tubby, funny, sunny, curry, chubby, fussy, silly, gummy, hurry, hobby, Tommy, sorry, bossy, foggy, teddy, tuffy, daddy, berry, carry, worry, yummy, jelly, belly, buggy, kitty, dizzy, tippy, gully, fully, runny. तो गाइस आपने देखा इन सभी वर्ड्स में लास्ट में बाई आया है और बाई से पहले जो लेटर आया है वो डबल आया है। जब भी किसी स्पेलिंग का हम हिंदी में उच्चारण करते हैं और हिंदी उच्चारण करते समय सिर्फ दो अक्षर आ रहे हैं और लास्ट में जो अक्षर आ रहा है उस पर अगर बड़ी ई का साउंड है तो बड़ी ई के साउंड से बाई आता है और बाई से पहले जो लेटर आएगा वो हमेशा डबल आएगा। कुछ वर्ड्स में लेटर्स डबल नहीं होता है, वो कुछ ही वर्ड्स होते हैं, लेकिन मोस्टली जो ज़्यादातर वर्ड आएंगे उसमें बाई से पहले जो लेटर आएगा वो डबल आएगा। Okay guys and dear student, आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह के कुछ रूल्स और बताऊंगा मैं आगे की वीडियो में। Okay guys and dear student, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो पर। Till then take care and bye bye.